हेलो दोस्तों, मैं विकास, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज का वीडियो है 32 इंच का led tv जिसमें panel का problem है। तो यहाँ पे एक बार हम पावर देते हैं, उसके बाद हम आपको problem दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने पावर दे दिया तो इस तरह से इसमें ब्लू लाइन देगा और इस तरह से, और चारों तरफ यह एक स्क्वायर की तरह बन जाएगा और इसमें HORIZONTAL लाइन देता रहता है। तो इसमें क्या problem है और इसका क्या सोल्यूशन है, यह जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
Welcome to my channel Prem Electronics. Subscribe and press bell icon.
तो आप इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं panel का, और इसको मैंने ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे इसका आप एक बार इस कलर देख लेना है कि कहीं से बर्निंग तो नहीं है या कहीं पे छेड़छाड़ तो नहीं है, क्योंकि आपको यह देखने से ही आधा problem मिल जाएगा कि problem किधर से है और कहाँ से नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से इसमें HORIZONTAL BAR भी दे रहा है और यह मूव करता रहता है जिधर इसका लोगो देता है। तो हमने फिर से इसको पावर दिया और इसका वोल्टेज चेक करेंगे। तो यहाँ पे वीडीडी वोल्टेज जो कि 3.3 वोल्ट यहाँ पे होना चाहिए, यहाँ पे देख सकते हैं ये लिखा हुआ भी है। तो इसके इनपुट पे 3.3 वोल्ट और यहाँ पे एक फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगा हुआ है जो कि उसके आउटपुट पे यहाँ पे आप देख सकते हैं 3.3 वोल्ट मिलना चाहिए। तो यहाँ पे भी यह बिल्कुल ओके है। और वहाँ से होकर DC to DC IC होकर यहाँ पे आपको VGH और VGL मिल जाएगा। तो यहाँ पे VGH के पॉइंट पे 18.5 वोल्ट और VGL के पॉइंट पर माइनस फाइव पॉइंट फाइव वोल्ट मिल रहा है। तो अभी थोड़ा वोल्टेज ड्रॉप है क्योंकि यह panel अभी पूरी तरह से वर्क नहीं कर रहा है, इसलिए थोड़ा वोल्टेज का डाउन ही मिलेगा। और एक वोल्टेज हम यहाँ पे चेक कर लेंगे VSCM। तो यहाँ पे 10 वोल्ट होना चाहिए जो कि यहाँ पे 8.2 वोल्ट मिल रहा है। और यहाँ पे 12 वोल्ट जो कि panel का वोल्टेज हो, होता है, तो यहाँ पे देख सकते हैं 12 वोल्ट भी बन रहा है। यह problem आप इसका देख सकते हैं, बार दिख रहा है। तो मैंने ध्यान से देखा तो इसका panel जो है एक साइड से इसमें Water damage मिला हमको। तो इसका सोल्यूशन है कि इसका जो साइड कॉप होगा तो वहाँ से जंपर करके इसको ठीक कर सकते हैं। तो इसका कॉप नंबर देख सकते हैं और गूगल पे आप सर्च करके इसका डाटा शीट भी लोड कर सकते हैं इस तरह से। तो हमने इसको थोड़ा-थोड़ा स्क्रैच कर लिया है और अब हम आपको इसका वोल्टेज मेजर करके दिखाते हैं। तो हम सबसे पहले CKV का वोल्टेज सॉरी सिग्नल चेक करेंगे कि यहाँ पे कितना वोल्टेज आ रहा है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 0.1 वोल्ट, यानी कि यह अभी ज़ीरो वोल्ट ही मानेंगे इसको। और O E voltage, sorry O E signal वो भी लो है। वी जी एल जो कि पैन, panel के स्केलर पे मिल रहा था वो सेम वोल्टेज यहाँ पे भी मिल रहा है, यानी कि वी जी एल का ओके है। और वी जी एच का चेक करते हैं तो वी जी एच का भी हमारा ओके वोल्टेज मिल रहा है। और यहाँ पे S T V, S T V का सिग्नल यहाँ पे आएगा तो इसको भी चेक करते हैं तो यहाँ पे भी ज़ीरो वोल्टेज मिल रहा है, यानी कि जो इसका ओ ई, सी के वी और एस टी वी और वी डी डी यहाँ पे देख सकते हैं, यह भी ज़ीरो वोल्ट है, जो कि यहाँ पे 3.3 वोल्ट मिलना चाहिए। तो ये चारों सिग्नल हमारा ड्रॉप है। और यहाँ पे भी वी डी डी मिलना चाहिए 3.3 वोल्ट, तो इस वाले पॉइंट पे three volt three volt okay है। तो इसके बाद हमने इस तरह से जंपर मार दिया है। इसके कौन सा पिन है देख सकते हैं, वी डी डी को यहाँ पे हमने लगा दिया है एक जंपर। यहाँ पे हमने चार जंपर लगा दिया है, जो कि स्केलर से हमने इस तरह से हमने ज्वाइन कर दिया है एक एक जंपर करके। तो आप हमसे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक से भी ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले काप से हमने जंपर लगा के उसके स्केलर पे ज्वाइन कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि इसका सी के वी और ओ ई यहाँ से हमने सिग्नल दिया हुआ है। और एस टी वी का सिग्नल जो कि इस वाले कॉप के पास मिला, तो हमने यहाँ से एक जंपर लगाकर साइड कॉप पे जंपर कर दिया है। तो इस तरह से आप भी अपना tv में जंपर लगा सकते हैं। तो यह problem ज़्यादातर डस्ट के कारण दिखता है, डस्ट या नमी, सीलन या Water damage भी इसको कह सकते हैं। तो इसी सब के problem से आता है। तो इसका हम एक बार जंपर मारने के बाद इसका वोल्टेज चेक करते हैं। तो यहाँ पे ओ ई वोल्टेज देख सकते हैं, अभी ज़ीरो वोल्ट था तो यहाँ पे अब वन वोल्ट हो गया है। और सी के वी वोल्टेज पे हम देखते हैं तो वन पॉइंट नाइन वोल्ट, जो कि ये भी ज़ीरो वोल्ट था। और अब हम इसका S T V voltage check करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एस टी वी यह भी टू वोल्ट मिल रहा था, तो वह वीडियो हमसे डिलीट हो गया है, सॉरी उसके लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने चार ही जंपर मारा है, तो यह tv एकदम बिल्कुल ओके हो गया है। और ऐसे ही ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पे एक बार पिक्चर भी चला के दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर भी बिल्कुल ओके बन रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल ओके है। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you दोस्तों।